हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आपके लिए हिस्ट्री फैक्ट की जो मैंने आपको क्लास बताई थी उससे आगे को हम कंटिन्यू करेंगे। हम लोगों ने क्या देखा था, दो क्लासेज इतिहास रिवीजन की देखी हैं, आज थर्ड क्लास आएगी और आपका चंद खत्म होने के साथ साथ हम लोग किसमें एंट्री कर लेंगे, पंवार वंश में। तो आप लोगों से एक अनुरोध है, अपने पास जो भी नोट्स आप लोगों को मैंने कराए थे, यानी आपकी जो उत्तराखंड की हिस्ट्री आप लोगों को कराई थी, वो आप लोग साथ लेके चलना। तो ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को इसको देखना है, इसको कैसे आप लोगों को ये मतलब तैयार रखना होगा वो देखना है, ठीक। लास्ट टाइम पे मैंने आपको जब फैक्ट कराए थे उसमें एक फैक्ट थोड़ा सा करेक्शन करना, वो फ्लो में क्या हो गया था, रुद्रचंद जो हो गया था अशोक का समकालीन बता दिया था, जबकि अकबर का करना, ठीक है। रुद्रचंद, हालांकि आप लोगों ने कमेंट किया था उसमें, सभी लोगों को हो जाता है कभी कभी, आप लोग जानते हैं रुद्र जो रुद्रचंद था वो अकबर का क्या था, समकालीन था, ठीक है। अकबर का समकालीन या इसके समय पे था, समकालीन जो भी था किसके समकालीन था, ये अकबर के समकालीन था, ये आप लोग याद रखना है, ठीक है। अब देखिए उससे आगे को हम लोग वो फैक्ट को करते हैं, पूरा तैयार करते हैं इसको। देखिए नेक्स्ट मैंने आप लोगों के लिए ये जो बनाया हुआ है ये क्या किया है, उसी नोट्स में से जो आप लोगों के तैयार किए गए हैं उसी को छटनी करके क्या एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों के काम आ सकता है वो मैंने इसमें पिक किए हुए हैं। और अगर आपको ये नहीं समझ आता है, अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं तो उत्तराखण्ड हिस्ट्री आप लोग प्लेलिस्ट में जाके प्रॉपरली पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन बताऊंगा यहाँ, थ्योरेटिकल ये कैसे हुआ क्या हुआ ये नहीं समझा पाऊंगा। देखिए आप लोगों को उससे आगे देखते हैं, एक राजा था फतेहपति शाह, फतेह शाह, ठीक है, उसको पराजित कर श्रीनगर को एक श्रीनगर को एक ब्राह्मण को दान देने वाला शासक कौन था, वो था जगत चंद। तो ठीक है, तो पूरा क्वेश्चन लिखना, मतलब पूरा अपनी टिक मारना, ठीक है। मैंने आपको कराया था फतेह शाह को पराजित कर, यानी फतेह शाह को क्या किया था, पराजित यानी हराया था उसने, पराजित कर श्रीनगर तक पहुंच गया था जगत चंद, ठीक है। पराजित कर श्रीनगर को, श्रीनगर को एक ब्राह्मण को दान देने वाला, एक ब्राह्मण को किसने दान दिया, ठीक है, एक ब्राह्मण को दान देने वाला जो शासक था वो कौन था, जगत चंद था। ये अगर आप लोगों को पता होगा, मैंने आपसे डिटेल से इसको बताया था। जगत चंद ऐसा शासक था। और देखना इस जगत चंद के बारे में दो फैक्ट थे, एक तो इसने जुआरियों पे टैक्स लगाया था चंद्रा शासन में, ठीक है, तो इस पे लिखो जुआरियों पे टैक्स। तो अगर आपसे पूछेगा जुआरियों पर गैम्बलिंग, ठीक है, जुआरियों पर टैक्स लगाने वाला, जुआरियों पर कर लगाया था इसने। दूसरा ये ऐसा शासक था जिसकी मृत्यु किससे हुई थी, चेचक से। इसकी किससे मृत्यु हुई थी, चेचक से मृत्यु बताई जाती है किसकी, जगत चंद की। ये आप लोगों को क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। अब जैसे ही फतेह शाह ने अब पता चला बाद में ये जो चंद ये थे ये एक हो गए थे, इन्होंने क्या किया था, चंद पर अटैक किया था। तो इस दौरान इन लोगों ने किया था, एक गरसार नाम का गांव था जिसको बद्रीनाथ मंदिर को दान दिया था, वो कौन था, फतेह शाह। तो लिखो गरसार ग्राम को, गरसार ग्राम को बद्रीनाथ मंदिर को दान देने वाला, बद्रीनाथ मंदिर को दान, ठीक है, गरसार ग्राम को बद्रीनाथ मंदिर को दान देने वाला शासक को दान किसने दिया था? वो था फतेह शाह। फतेह शाह, अगर आपको ध्यान होगा, आपको मैंने पढ़ाया था ये सब चीजें, ठीक है। तो इस गरसार मंदिर को दान देने वाला कौन था? फतेह शाह था। और एक चीज और इंपॉर्टेंट है, रोहिला सरदार एक हुआ करता था, इसके बाद नेक्स्ट फैक्टर लिखना है, वो दाऊद खां के साथ मिलकर मुगल को चुनौती देने वाला चंद शासक कौन था? मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना है, ठीक है। यानी रोहिला सरदार, रोहिला आक्रमण हुआ था ना, रोहिला सरदार दाऊद खां के, दाऊद खां, दाऊद खां के साथ मिलकर, के साथ मिलकर मुगल को चुनौती देने वाला शासक कौन था? देवीचंद, ठीक है। के साथ मिलकर मुगल वंश को चुनौती या मुगल को चुनौती, मुगल को चुनौती किसने दी थी? देवीचंद ने दी थी, ठीक है। मुगल को चुनौती देने वाला कौन था? देवीचंद। ये भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान रखोगे, देवी चंद इसका नाम था, ठीक, देवी चंद। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि बहुत बड़ी बात होती है, मुगल जो कि सेंटर पे थे इतने पावरफुल, अगर कोई वंश को अगर शासक को चुनौती दे रहा है तो अपने आप में एक बड़ी बात होगी। ऐसा हुआ होगा, आप देखो कितनी सच्चाई है क्या है वो तो समय ही बताएगा, ठीक। अब एक कुमाऊं पे रोहिला आक्रमण आता है आपके पेपर में बहुत बार। कुमाऊं पे जो रोहिला आक्रमण हुआ था कब हुआ था और किसके समय हुआ था और उस पे गढ़वाल शासक कौन था जिसने कुमाऊं के चंद राजा की मदद की थी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा पेपर में पूछता है। तो नेक्स्ट आप लोगों को एक फैक्ट याद होना चाहिए, कुमाऊं पर रोहिला आक्रमण किसके समय हुआ था? कुमाऊं पर रोहिला आक्रमण, रोहिला आक्रमण ये कब हुआ था? 1743 में, 1743 में रोहिला आक्रमण हुआ था। और इस आक्रमण के समय मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, कल्याण चंद फोर्थ यहाँ का शासक था। किसके समय हुआ था? कल्याण चंद फोर्थ के शासनकाल में कुमाऊं पे क्या होता? रोहिला आक्रमण होता। और वह शासक जिसने इस रोहिला आक्रमण में कुमाऊं शासक की हेल्प की थी वो कौन था? गढ़वाल नरेश जिसने मदद की थी, प्रदीप शाह, ठीक है। तो नीचे लिखो गढ़, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, गढ़वाल नरेश जिसने मदद की, जिसने हेल्प किया, मदद की, ठीक है, जिसने इनको क्या की, मदद की, वो कौन था? प्रदीप शाह, प्रदीप शाह, ठीक। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आता है पेपर में आपसे। कुमाऊं पर रोहिला आक्रमण कब हुआ था और वहां का शासक कौन था, कौन सा गढ़वाल शासक ऐसा था जिसने कुमाऊं पर रोहिला आक्रमण के समय किसकी मदद की थी, चंद शासन की मदद की थी, वो था अपने आप में प्रदीप शाह। ये पेपर में आपके पूछना पूछा जाता है, ठीक है, आपका रिविजन होता रहेगा इससे। देखो अब जैसे आप लोगों को रोहिला सरदार है, उस रोहिला सरदार दाऊद खां का वध करने वाला शासक कौन था? देवी चंदी था, ठीक है, उसी ने उसका वध कर दिया था। अगला लिखो, रोहिला सरदार दाऊद खां का वध किसने किया? आगे जाके रोहिला सरदार दाऊद खां का वध, रोहिला सरदार दाऊद खां का वध, दाऊद खां का वध किसने किया? देवीचंद ने। का वध करने वाला कौन था? देवीचंद, देवीचंद था, ठीक है। ये आप लोग ध्यान रखोगे, इसका किसने किया था? वध किया था, ये भी पेपर में पूछ सकते हैं। अब एक लिखाया था मैंने आपको खगोली ताम्रपत्र का संबंध किससे? दीपचंद। अगला लिखो खगोली ताम्रपत्र, खगोली ताम्रपत्र, ताम्र मतलब तांबे का, ताम्रपत्र का संबंध किससे? दीपचंद से। खगोली ताम्रपत्र किसकी जानकारी देता है? दीपचंद की जानकारी देता है, ये याद रखना। एक अगला लिखो बगवाली पोखर का युद्ध, बगवाली पोखर का युद्ध, यही तो उत्तराखंड की मतलब हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट फैक्ट है। बगवाली पोखर का युद्ध, जो बगवाली पोखर का युद्ध लड़ा गया था वो लड़ा गया था 1779 में मोहन सिंह और ललित शाह। तो 1779 तो उस टाइम गढ़वाल शासक कौन था? मतलब कुमाऊं का चंद शासक, कुमाऊं में मोहन सिंह नाम का व्यक्ति था और गढ़वाल में उस समय शासन किसका था? ललित शाह का। ललित शाह का उस टाइम क्या था? गढ़वाल में शासन था। तो जिस टाइम बगवाली पोखर का युद्ध लड़ा गया था, ये बगवाली पोखर रानीखेत से आगे बढ़ता है, ठीक है। 1779 में ये क्या लड़ा गया था? युद्ध लड़ा गया था। एक सुपर इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, वह चंद, वह पंवार शासक जो चंद की गद्दी पे भी बैठा, उसका नाम था प्रद्युम्न शाह। तो मैं डायरेक्ट क्वेश्चन लिख रहा हूँ, प्रद्युम्न शाह प्रद्युम्न चंद्र के नाम से चंद, ये चंद गद्दी पर कब बैठा, ठीक है। तो लिखो प्रद्युम्न शाह प्रद्युम्न चंद नाम से गद्दी पर बैठा, प्रद्युम्न चंद नाम से कुमाऊं की गद्दी पर बैठा, कुमाऊं गद्दी पर, ठीक है, कुमाऊं की गद्दी पर कब बैठा, ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना होगा। ये है 1779 में, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 1779 में प्रद्युम्न शाह प्रद्युम्न चंद नाम से कुमाऊं की क्या बैठता है, गद्दी पर बैठता है, ये आपको आना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद देखो एक गणराज वंश काव्य है, उसकी रचना किसने की थी? मौलाराम। गणराज वंश, गणराज वंश काव्य, इसकी रचना मौलाराम के द्वारा। गणराज वंश काव्य अगर पूछेगा आपसे पेपर में तो ध्यान रखना ये मौलाराम की है। और चंद वंश का अंतिम राजा अगर पूछता है तो महेंद्र चंद है, ठीक है। चंद वंश का अंतिम राजा का अंतिम राजा अगर पेपर में आएगा तो महेंद्र चंद, महेंद्र चंद्र, ठीक है। महेंद्र चंद जैसे ही चला गया, महेंद्र चंद के बाद कुमाऊं पर गो, गोरखा आक्रमण हो जाता है, वो होता है सत्रह सौ इक्यानवे में। तो लिखो कुमाऊं पर गोरखा आक्रमण या कुमाऊं पर गोरखाओं का राज कब से शुरू होता है? 1791। तो अगला क्वेश्चन लिखना है आपको, कुमाऊं पर गोरखा शासन की स्थापना सत्रह सौ इक्यानवे या कुमाऊं पर गोरखा अटैक जो भी लिखोगे, कुमाऊं पर गोरखा शासन लिखो सत्रह सौ इक्यानवे से लेकर लगभग अठारह सौ पंद्रह के आसपास, ठीक है। तो लिखो अगला क्या लिखोगे, कुमाऊं पर गोरखा शासन। अब गोरखे आगे थे यहाँ से, ठीक है। कुमाऊं पर गोरखा शासन, कुमाऊं पर गोरखा शासन। ये कब हुआ था गोरखा शासन कुमाऊं पे? 1791 से शुरू होता है। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। कुमाऊं का मोहम्मद तुगलक किसको कहते थे? देवी चंद को। कुमाऊं का मोहम्मद तुगलक, कुमाऊं का मोहम्मद तुगलक, बहुत ज़्यादा विलासी, बहुत ज़्यादा खर्च या नीतियाँ अलग टाइप की, ठीक है। तुगलक ये किसको कहा जाता था? देवी चंद को। कुमाऊं का मोहम्मद तुगलक किस शासक को कहा जाता था? देवी चंद को। ये भी आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। अब आते हैं थोड़े से टर्मोलॉजी। थातवान और खाईकर क्या होते थे कुमाऊं इसमें? थातवान किसको कहते थे और खाईकर किसको कहते थे, ये दोनों चीजें आपको आनी चाहिए, ठीक है। थातवान जो शब्द होता था वो जमीन मालिक के लिए यूज होता था। किसके लिए होता था? जमीन के मालिक के लिए थातवान शब्द यूज होता है। और जो खाईकर शब्द होता था वो किसके लिए होता था? किसान के लिए, ठीक है। ये चंदवंश में ये किसान के लिए खाईकर शब्द होता था। और एक कैनी शब्द मैंने आपको पढ़ाया था, याद होगा आपको, कैनी होता था गुलाम के लिए, कृषक गुलाम जिसको कहते हैं, ठीक है। ये गुलाम के लिए कैनी शब्द यूज होता था। गुलाम जो होता था खेत पर काम करने वाले गुलाम होते थे, ठीक है। गुलाम कैसे होते थे? खेती पर, खेत पर काम करने वाले। ये जितनी जल्दी आपका रिवीजन हो जाएगा उतना आपको फायदा होगा, ठीक है। अब इनके समय में, चंद समय में बहुत ज़्यादा टैक्सेस थे, उसमें से इनको जो टैक्स बोला जाता था छत्तीस रकम बत्तीस कलम, ठीक है, छत्तीस रकम बत्तीस कलम, ये क्या है? चंद की टैक्स, टैक्स के लिए बोला जाता था, ठीक है, चंद का टैक्स के लिए, यानी चंद की कर नीति से संबंधित था, ये ध्यान रखना। छत्तीस रकम बत्तीस कलम, यानी उतने ज़्यादा टैक्स नहीं होते थे जितने उसमें अधिकारी होते थे। छत्तीस रकम बत्तीस कलम क्या होता था? चंद टैक्स से संबंधित था। अब तीन शब्द आते हैं इनकी प्रशासनिक व्यवस्था से, सयाना, बूढ़ा और एक प्रकार के थोकदारी होते कौन थे चंद शासन में, ये भी आप लोगों के पेपर में पूछा जाता है। तो अगला फैक्ट आप लोगों ने लिखना है क्या, सयाना, बूढ़ा और थोकदार, ये क्या था, मतलब अपने आप में कौन होते थे? तो लिखो सयाना, बूढ़ा और थोकदार चंद के समय ग्रामीण स्तर पर पाए जाने वाले अधिकारी एक प्रकार के। सयाना प्लस बूढ़ा प्लस थोकदार, ये कौन होते थे, कहाँ पे पाए जाते थे? ग्रामीण स्तर पे, गांव स्तर के अधिकारी या गांव स्तर के मुखिया मान के चलो, ठीक है, गांव स्तर पे पाए जाते थे सयाना, बूढ़ा और थोकदार। किसके समय पे? चंदवंश के समय पे, ग्रामीण स्तर पे। अब इन लोगों ने भूमिदान भी शुरू किए, तो बहादुरी के लिए जो भूमिदान दी जाती थी, बहादुरी हेतु भूमिदान, यानी कोई बहादुरी का वाला काम करेगा उसको जो भूमि दान दी जाती थी उसको रौद बोला जाता था। बहादुरी हेतु भूमि जो दान दान होती थी चंद के समय में, उस भूमि को क्या बोला जाता था? रौद बोला जाता था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है क्या रौद कैसी भूमि होती थी, ब्राह्मणों को दी गई भूमि, भूमि दान जो होता था वो रौद जो होता था बहादुरी के लिए जिसको दिया जाता था उसको रौद बोलते थे, ठीक है। गढ़वाल नरेश जिसने कहा, मतलब गढ़वाल नरेश के वहां शरण लेने वाला चंद शासक था त्रिमल चंद। तो अगला लिखो, गढ़वाल नरेश के वहां शरण, गढ़वाल नरेश के वहां शरण लेने वाला चंद शासक कौन था? त्रिमल चंद। जितनी जल्दी होता है त्रिमल चंद, फटाफट इसको क्या करना है, रिवाइज करना है और इसको दिमाग में बिठाना है। त्रिमल चंद था। ये जो चंद वंश थे अपने आप को सूर्यवंशी कहते थे, ठीक है। चंद जो थे अपने आप को क्या कहते थे, सूर्यवंशी, मतलब इनको सूर्यवंशी माना जाता है बीडी पांडे जी के अनुसार। और चंद जो थे शिव उपासक थे, यानी शिव जी को क्या करते थे, पूजते थे, ठीक है, शिव उपासक हुआ करते थे चंद शासक। ये भी आप लोगों को क्या करना है, ध्यान रखना है। अब देखो जो मैंने बूढ़ा और सयाना आपको पढ़ाया था, बूढ़ा सयानों को अपने अधीनस्थ गाँव से जो धन प्राप्त होता था, जो टैक्स प्राप्त होता था, उसको दस्तूर बोलते थे, ठीक है। तो लिखो बूढ़ा प्लस सयाना, इनके अंदर जो गांव होंगे इन्हें अपने अधीनस्थ गांव से जो प्राप्त होता था, अपने अधीनस्थ मतलब अधीनस्थ मतलब इनके जो अंडर होंगे, ठीक है, इनके जो नीचे के गांव होंगे, अपने अधीनस्थ गांव से जो प्राप्त होता था उसको क्या बोलते थे, अपने अधीनस्थ गांव से प्राप्त, गांव से प्राप्त जो होता था उसको क्या बोलते थे, दस्तूर। एक प्रकार का रिवाज, मतलब चाहे कुछ भी दें, अनाज दें या कुछ भी दें, गांव से इनको क्या प्राप्त होता था, दस्तूर प्राप्त होता था। उस टर्मिनोलॉजी को पर्टिकुलर क्या बोला जाता था, दस्तूर बोला जाता था। ये आप लोग याद रखना है, ठीक है। अब इनके समय में एक पंचनवीसी होती थी जो कि कचहरी थी, यानी कचहरी मतलब एक प्रकार की न्याय व्यवस्था थी। पंचनवीसी पांच वहां पे होते थे और वो पंचायत से संबंधित, ठीक है, नहीं पंचायती राज एक प्रकार के पंचायती न्याय आप लोग कह सकते हैं। तो पंचनवीसी क्या था चंद शासन में, लिखो पंच नवीसी। जो पंचनवीसी था चंद शासन में कचहरी को बोला जाता था। कचहरी मतलब पंचायत स्तर की, कचहरी, कचहरी का मतलब किस स्तर पे, पंचायत स्तर पे, पंचायत स्तर पे जो कचहरी होते थे उसको क्या बोला जाता था, पंचनवीसी बोला जाता था। आप लोगों को क्या करना है, ध्यान में रखना होगा, ठीक है। सयाने और जो बूढ़े होते थे वो गांव स्तर पे मुखिया होते थे, मैंने आपको बताया था। एकमात्र शासक जिसके ताम्रपत्र में उसके पिता का नाम है, जगत चंद। लिखो एकमात्र शासक, एकमात्र शासक जिसके ताम्रपत्र में, यानी तांबे का जो होता था, ठीक है, ताम्रपत्र में उसके पिता का नाम भी मिलता है, उसके पिता का नाम मिलता है, उसको क्या बोलते हैं, जगत चंद। जगत चंद उसको क्या बोला जाता है, बोला जाता है। इसको ध्यान में आप लोग रखना है, ठीक है। यानी एकमात्र शासक जिसके ताम्रपत्र में उसके पिता का नाम मिलता है उसका नाम क्या है, जगत चंद। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। अगला देखता है भूमिदान जो चंद वंश के लोग करते थे वो किस रूप में करते थे, रौत, गोठ और संकल्प जो प्रथा थी, ठीक है, ये किसकी थी, चंद शासन वंश की। तो आप लोगों को इतना कम से कम पता होना चाहिए, ठीक है। ये सब के सब आपके एग्जाम की दृष्टि से क्या है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो अगला क्वेश्चन लिखो, भूमिदान की रौत, भूमिदान की रौत, भूमिदान की रौत, उसके अलावा कौन सी तीन प्रथा, गूंठ और संकल्प प्रथा किसके समय में थी, ठीक है। भूमिदान की रौत, गूंठ व संकल्प प्रथा, यानी भूमिदान की प्रथाएं थी इनके यहाँ, वो थी चंद समय में, ठीक है। चंद के समय में तीन प्रथा चलती थी जिसको बोला जाता था भूमिदान के रौत। रौत किसको बोला जाता था? वीर, वीर, वीर पुरुषों के लिए, यानी जो वीर मतलब वीरता के लिए जाता था, बहादुरी के लिए। गूंठ मंदिरों को भूमिदान वगैरह वहां की व्यवस्था के लिए, और संकल्प भी दिया जाता था, ठीक है। ये प्रथा किसके समय में चलती थी? चंद समय में चलती थी। एक चंद शासक जिसका नाम लखुली विराली उपनाम था, लखुली विराली, लखुली विराली उपनाम, ये किस चंद शासक का था? लक्ष्मी चंद का, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए। लखुली विराली जो उपनाम था वो किस चंद शासक का था? अपने आप में लक्ष्मी चंद का था। ये आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे। अब देखिए इसके बाद जो पारिवारिक कलह के कारण डोटी में शरण लेने वाला चंद जो राजा था वो राजकुमार कल्याण चंद था, ठीक है। वो राजकुमार था, मतलब ये बाग बालो कल्याण चंद वगैरह ही नहीं थे, तो वो छोड़ दो, उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो नहीं है। अगला लिखते हैं, चंद समय में घराटू पर लगने वाला कर क्या था? ये इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना। चंद वंश में, चंद वंश में घराटों पर लगने वाला कर, घराटों पर लगने वाला कर, लगने वाला कर, ये क्या कहलाता था? जो घराटू पे कर लगता था इसको बोला जाता था अपने आप में क्या, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, भाग, ठीक है। तो घराटू पर लगने वाला कर चंद समय में क्या कहलाता था? भाग कहलाता था। ये आप लोगों को ये टर्मिनोलॉजी याद रखनी होगी, इसको सुपर इंपॉर्टेंट कर देना। चंद वंश में घराटू पर लगने वाला कर क्या कहलाता था? भाग कहलाता था। ये पेपर में पूछा जाएगा, ठीक है। अब चंद समय में गांव के सयानों को अनाज के रूप में जो दस्तूर मिलता था उसको क्या बोला जाता है? डाला। यानी आपको जो दस्तूर लिखा था दस्तूर को डाला लिख देना, ठीक है। यानी आपने जहां पर एक क्वेश्चन लिखा था, जो सयाना और बूढ़े थे उनको जो गांव स्तर पे दस्तूर मिलता था इसको डाला बोलते थे, ठीक है। डाला किसको मिलता था? ग्रामीण स्तर पे जो अपने आप में सयाना और बूढ़ा थे इन लोगों को जो दस्तूर मिलता था उसका नाम क्या बोला जाता था? डाला। डाला क्या था? एक प्रकार का दस्तूर था जो किसको मिलता था? सयाना और उसके मतलब जो बूढ़े वगैरह होते थे, ठीक है। मांगा नाम का कर ये कहाँ पे लेते थे? युद्ध के समय। तो लिखो मांगा नाम का कर, मांगा नाम का कर ये कहां पे लिया जाता था? मांगा नाम का कर, ये अगर आपसे पूछेगा ये तुरंत आप लोग किसमें बताना, युद्ध के समय, युद्ध के समय मांगा नाम का क्या लिया जाता था? कर लिया जाता था। ये भी आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। मांगा नाम का कर कहाँ आता था? युद्ध के समय होता था। अब देखिए राज परिवार की देवी देवताओं के नाम पर भी एक कर लेते थे, उसका बोला जाता था रोलिया देवलिया। ये मैंने आपको पहले भी इंपॉर्टेंट बताया था। रोलिया और देवलिया नाम का जो कर होता था वो राज परिवार के पूजा पाठ कन्याओं मतलब उसके लिए लिया जाता था, ठीक है। तो अगला फैक्ट आपने लिखना है रोलिया देवलिया नाम का कर, यानी रोलिया देवलिया नाम का कर कब लेते थे चंद शासक? रोलिया देवलिया, ये जो रोलिया देवलिया नाम का जो कर हुआ करता था ये कहाँ लिया जाता था? रोलिया देवलिया राज परिवार की देवी देवताओं के नाम पर रोलिया देवलिया। तो लिखो राज परिवार के देवी देवता के नाम पर, राज परिवार के देवी देवताओं के नाम पर, राज परिवार की देवी देवताओं के नाम पर जो कर लिया जाता था वो क्या था? रोलिया देवलिया नाम का कर हुआ करता था ये, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद अगला फैक्ट देखिए, अगला जो आता है वो लिखो आप लोग, ये तो हो गया, ठीक है। सभासार की रचना किसने की थी, ये पेपर में आता ही है और आप लोगों को आता भी होगा, सुदर्शन शाह के द्वारा, ठीक है। ये आपका थोड़ा सा क्वेश्चन कहाँ से आ गया, गढ़ नरेश वाले से आ गया। यानी अब आप यहाँ से जो क्वेश्चन पढ़ोगे मेनली पंवार वंश के क्वेश्चनों के हम लोग को फटाफट रिवाइज कर लेंगे, इससे फायदा होगा। देखो आप लोग अगर इस प्रकार से रिविजन करेंगे आपका एक तो समय बचेगा, क्योंकि जो मैं वीडियो देता हूँ उसी में आपका रिविजन हो जाएगा तो आपका समय बचेगा, तो आपके एग्जाम के लिए बहुत फायदेमंद ये चीजें होंगी, ठीक है। तो अगला फैक्ट आप लोगों को लिखना है क्या, राज परिवार मतलब सभासार किसने लिखी है? सभासार, सभासार के जो लेखक हैं वो किसके हैं? सुदर्शन शाह के हैं, ठीक है। सुदर्शन शाह, सुदर्शन शाह ने क्या लिखी है? सभासार की रचना की है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा, रामायण प्रदीप किसकी है? मेधाकर शर्मा की। रामायण प्रदीप, इसकी रचना किसने की है? मेधाकर शर्मा ने, ठीक है। मेधाकर शर्मा, ये किसकी है? रामायण प्रदीप की, मतलब रामायण प्रदीप इसने लिखे मेधाकर शर्मा। अगला आता है धारसिल शिलालेख का संबंध, सब पढ़ाया मैंने आपको, ठीक है, उसी क्रम पे पढ़ा रहा हूं मैं। धारसिल शिलालेख ये सब पढ़ाए गए हैं आपको। ये इसकी ये किसकी किसकी जानकारी देता है अपने आप में? अनंतपाल की। धारसिल शिलालेख अनंतपाल का है, इसका संबंध किससे है? अनंतपाल का। ये आप लोग क्या करेंगे, ध्यान में रखोगे। अब देखो गढ़वाल जब था, आपको पता होगा गढ़वाल स्टार्टिंग में बावन गढ़ों में बड़ा बटा था, अगर आपको ध्यान होगा, ठीक है। तो गढ़वाल में पंवार वंश की स्थापना पता है आपको, जैसे गढ़वाल में पंवार वंश स्थापित, गढ़वाल में पंवार वंश, ठीक है। ये कब हुआ था? लगभग 888 ईस्वी में, ये सभी जानते हैं, ठीक। और ये थोड़ा सा ना कंफ्यूजिंग है, मतलब कंफ्यूजिंग नहीं है, आधे इतिहासकार ये मानते हैं, कुछ 688 मानते हैं, कुछ इसको मानते हैं, मतलब जो कनकपाल को किस किसी और को मानते हैं, लेकिन बेसिकली हमारा जो आयोग वगैरह है इसी को आंसर मानते हैं। तो गढ़वाल में पंवार वंश की स्थापना आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में हुई थी, और ये कहाँ पे हुई थी? चांदपुरगढ़ में। कहाँ पे हुई थी? चांदपुरगढ़। और ये जो चांदपुरगढ़ है, यहाँ पे जो शासक था उस टाइम कौन था? भानु प्रताप। कौन था? भानु प्रताप। इसने अपनी लड़की का विवाह जो किया था वो जिस व्यक्ति से किया था उसका नाम था क्या? कनकपाल।
कनकपाल। और ऐसा बताया जाता था कि गुजरात से आया हुआ था। कहाँ से आया था? गुजरात से आया हुआ था, ये बताया जाता है गुजरात से, ठीक है। तो ये गुजरात से आया था, तो इसने अपनी लड़की का विवाह वगैरह किया, तो इसी को यहाँ का राजा बना दिया। तो इसी को क्या माना जाता है? पवार वंश का संस्थापक माना जाता है कनकपाल को। और इसने क्या किया था? चांदपुरगढ़ में इसकी स्थापना की थी। अब देखिए आप लोगों को ये पता होगा कि गढ़वाल में प्रारंभ में कितने गढ़ थे। देखो ये मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। गढ़वाल में गढ़ों की संख्या, गढ़वाल में जो गढ़ थे, गढ़वाल में कितने गढ़ थे? बावन गढ़ थे, अगर आपको ध्यान होगा तो, ठीक है। अब ये गढ़वाल में बावन गढ़ थे, तो इसका क्या मतलब है? जो बावन गढ़ अलग अलग थे, चांदपुर गढ़, ये गढ़, वो गढ़, तो उनको एक करने का जो काम किया गया था वो किया गया था किसके द्वारा? जो क्वेश्चन आपसे पूछता है उसका नाम था अजय पाल, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन लिखना है आपने, गढ़वाल का पूर्ण एकीकरण किसके समय हुआ था? अजय पाल। गढ़वाल का एकीकरण, गढ़वाल का एकीकरण किसके समय हुआ था? अजय पाल। अजय पाल के समय क्या हुआ था? गढ़वाल का एकीकरण हुआ था, ये आप लोग ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसके बाद आता है चांदपुरगढ़ के अंदर प्रारंभ में कितने शासकों ने शासन किया, क्योंकि 36 शासकों ने प्रारंभ में यहाँ पर शासन किया जहां इन्होंने बसाया था। यानी चांदपुरगढ़ में आप लोग पूरा लिखना, चांदपुरगढ़ में, चांदपुरगढ़ में प्रारंभ में कितने शासकों ने शासन किया, प्रारंभ में शासन कितने शासकों ने शासन किया? 36। उसके बाद सैंतीसवां जो शासक हुआ अजय पाल, उसने क्या कर दिया, अपनी राजधानी को पहले रणचूला कोट, उसके बाद अपने आप में कहाँ शिफ्ट कर दी, श्रीनगर में की, ठीक है। तो अजय पाल था, इसने कहाँ पे इस राजधानी स्थापित की, श्रीनगर। तो अगला क्वेश्चन आपका लिखना है कि चांदपुरगढ़ में प्रारंभ में कितने शासकों ने शासन किया, ये आपने लिख दिया है। तो इसके बाद अगला जो आप लोग क्वेश्चन लिखोगे, किसने अपनी राजधानी को चांदपुरगढ़ से श्रीनगर स्थापित किया, तो ठीक है, श्रीनगर को राजधानी बनाया, लिखो सीधे सीधे, श्रीनगर को राजधानी, श्रीनगर को राजधानी बनाने वाला जो शासक था, राजधानी का मतलब राजा जहां पे बैठता था, ठीक है, वो था अजय पाल। यही अजय पाल था जिसने पूरे गढ़वाल को एक करने का कार्य किया, वो सैंतीसवां राजा इसको बताया जाता है, ठीक है। अब इसमें भी देखो ये उत्तराखंड का इतिहास है, इतना कंफ्यूजन शायद ही कोई चीज़ होगी, क्योंकि इतने बुक्स हैं सब अलग अलग बताते हैं, और वो जो रेफरेंस देते हैं वो किसी और का देंगे। वो कहेंगे एटकिंसन साहब ये कहते हैं, वो कहेंगे बद्रीदत्त पांडे ये कहते हैं, वो कहेंगे मौलाराम की वंशावली में ये है, वो कहेंगे सभासार इसके बारे में जानकारी देता है। तो ये सब का सब क्या है, कंफ्यूजन है। तो हम लोग जनरल चीज़ पढ़ लेते हैं। तो अजय पाल को जो है सैंतीसवां राजा था और इसी ने क्या किया था, श्रीनगर को अपनी राजधानी बनाया था। आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन आता है इसमें टिहरी में पुराने दरबार का निर्माण हुआ था 1815 में, ये भी पूछता है आपसे, ठीक है। टिहरी में पुराना दरबार, टिहरी में पुराना दरबार, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1815 ईस्वी में इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। ये क्वेश्चन भी अच्छा खासा इंपॉर्टेंट रहता है पेपरों में, ठीक है। अब देखिए दो बुक्स के नाम आते हैं आप लोगों के, हमेशा इन किताबों का नाम पेपरों में पूछता है। एक तो गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न, ये है पातीराम की, और दूसरा गढ़वाल में दिवंगत विभूतियां, यानी गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां, वो है भक्त दर्शन की। दोनों के दोनों किताबें आपकी मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोग क्या क्या लिखोगे, सीधे सीधे लिखना है। एक तो गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां लिखो, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां पुस्तक किसकी है? भक्त दर्शन की है। एक ये आपसे पेपर में पूछता है और दूसरा पूछता है गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न, ठीक है, गढ़वाल एंशिएंट व मॉडर्न, ये है पातीराम की, ठीक है। यानी गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न किसकी है? एंशिएंट एंड मॉडर्न, ये किसकी है? एंशिएंट एंड मॉडर्न पातीराम की है, ध्यान रखना इसको, ये क्वेश्चन भी आपसे पेपर में पूछा जाता है। अब देखो गढ़वाल में पवाड़े किसको कहते हैं? वीर गाथाओं को, ये कुमाऊं की तरह, ठीक है। तो लिखो गढ़वाल में पवाड़े, गढ़वाल में पवाड़े, वीरों की गाथाएं पहले गाई जाती हैं, ये वीर था वो था, माधो सिंह ऐसा वैसा, वीर गाथाएं, ठीक है, वो सब जगह चलती हैं। गढ़वाल हो या कुमाऊं में जो वीरों की जो गाथाएं होती हैं, वीरों पे जो गीत गाए जाते हैं उनको पवाड़े बोला जाता है। ये आप लोग ध्यान रखना, पवाड़े क्या हैं? वीर गाथाएं हैं, ये आपसे पेपर में पूछेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देवप्रयाग में वैष्णव मंदिरों को पूजा प्रबंधन हेतु भूमिदान किसने दी थी? जगतपाल ने दिया था, ठीक है। तो देवप्रयाग में लिखो, देवप्रयाग में भूदान, देवप्रयाग में भूमिदान, भूमिदान के ब्रैकेट में लिखो वैष्णव मंदिर होते तो, ठीक है, वैष्णव मंदिर हेतु ये किसने दिया था? जगतपाल। ये भी कौन था? ये पंवार वंश का एक शासक हुआ करता था जगतपाल, जिसका देवप्रयाग में क्या मिला है अपने आप में एक ताम्रपत्र वगैरह भी आपने सुना होगा। तो देवप्रयाग में भूमिदान का जो उल्लेख है वो किसका है? जगतपाल का। इसके बाद पंवार वंश की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? मैंने आपको बता रखा है चांदपुरगढ़। और श्रीनगर उसको किसने स्टार्टिंग किया, वो क्या था? श्रीनगर में किसने किया था? अजयपाल ने। तो इसको चांदपुरगढ़ के नीचे लिखो प्रारंभिक राजधानी, यानी पंवार वंश की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? चांदपुरगढ़ में। और जिसको श्रीनगर किसने शिफ्ट किया था? अपने आप में अजय पाल ने शिफ्ट किया था, ठीक है। अब देखो गढ़वाल में बावन गढ़ों का विजेता भी किसको कहा जाता है? अजय पाल को। लिखो गढ़वाल के बावन गढ़ों का विजेता, बावन गढ़ों का विजेता ये किसको कहा जाता है? अजय पाल को। गढ़वाल के बावन गणों का विजेता किस शासक को कहा जाता है? अजय पाल को कहा जाता है। और किसकी तुलना कृष्ण, युधिष्ठिर, भीम और कुबेर से और इंद्र से भी की गई है? अजय पाल की, ठीक है। ये इतना मतलब मतलब शौर्यवान, इतना धन से संपन्न, इतना विवेकशील बुद्धि वाला, तो इसकी तुलना जो है एक मतलब अच्छे शासक के रूप में की जाती है। तो अगर ध्यान में रखना, गढ़वाल में किस शासक की तुलना किस किस से की जाती है? जैसे अपने आप में कृष्ण से कर दी, युधिष्ठिर से कर दी, हर किसी के अपने अपने गुण होंगे युधिष्ठिर, ठीक है, या अपने आप में इंद्र से कर दी, या कुबेर धन का मालिक जो होता है, ठीक है, इन लोगों से कर दी, या इसके अलावा किसी युधिष्ठिर भीम से कर दी, ताकत वाला, भीम से तुलना की जाती है, वो कौन है? अजय पाल ही है। ये पेपर में भी आपका ध्यान में रखना, ठीक है। अब देखो एक चंद शासक था कीर्तिचंद। कीर्तिचंद ने जब गढ़वाल पे आक्रमण किया उस समय यहाँ का शासक कौन था अगर पूछता है तो अजय पाल। लिखो कीर्तिचंद के गढ़वाल आक्रमण, गढ़वाल आक्रमण के समय समय पंवार राजा कौन था? पवार राजा कौन था? तो आप लोग क्या बताओगे? अजय पाल, ठीक है। ऊपर मैंने एरो लगा दिया, तो इसके आक्रमण के समय अजय पाल यहाँ का क्या था? राजा था, ये भी आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। इसकी तुलना अशोक महान से भी की जाती है, ठीक है। तो अजय पाल की लिखो, अशोक भी कहा जाता है इसको, ठीक है। अशोक महान से तुलना, महान से तुलना भी की जाती है। अब तुलना क्यों की जाती है वो अलग बात है, हमें एग्जाम की दृष्टि से देखना है, क्या पता पूछ दे कि गढ़वाल की किस नरेश की तुलना अशोक महान से भी की जाती है, तो वो अजयपाल की तुलना की जाती है। अब आप लोगों ने एक सुना होगा उप्पू चौहान, यानी उप्पूगढ़ का कफ्फू चौहान, उसके साथ गढ़वाल के पवाड़ों में भी इसका वर्णन है, ठीक है। तो लिखो कफ्फू चौहान, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कफ्फू चौहान के साथ वीर गाथाओं में वर्णन, वीर गाथाओं में वर्णन अगर किसी शासक का मिलता है वो मिलता है अजय पाल का, ठीक है। ये आप लोग ध्यान रखना, वो कफ्फू चौहान के साथ वीर गाथाओं में अगर किसी का वर्णन मिलता है वो है कौन? अजय पाल। ये आप लोगों के लिए क्या है, एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, ये फैक्ट भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे। अगला जो आता है श्रीनगर में कालिका देवी भवन और राजभवन, ये मोस्ट इंपोर्टेंट करना। श्रीनगर राजभवन किसने बनाया था? श्रीनगर राजभवन ये बनाया था, श्रीनगर का विशाल राजभवन था एक, वो बनाया था अजय पाल ने, और यही राजभवन 1803 के भूकंप में ध्वस्त हुआ था, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी त्रासदी मानी जाती है 1803 का भूकंप, ठीक है। 1803 के भूकंप में त्रासदी, एक क्वेश्चन पूछा गया था एक बार कि गढ़वाल में जो भूकंप की त्रासदी थी किस सन में आई थी, सब हंस रहे थे, लेकिन ये इतना भयंकर था, इतनी तबाही इसने की थी, तभी क्वेश्चन पूछा गया था। 1803 के भूकंप में तबाह हुआ था, नष्ट हुआ था, ये याद रखना, ठीक है। ये बहुत बड़ा विशाल क्या था, अपने आप में भवन हुआ करता था। ये क्वेश्चन भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे। अब लास्ट के दो क्वेश्चन आते हैं। सरौला ब्राह्मण प्रथा किसने चलाई गढ़वाल में? सरौला ब्राह्मण होते हैं ना, इसी ने चलाई थी सरौला ब्राह्मण प्रथा। ये किसकी है? अजय पाल की है। एक फैक्ट आपने ये याद रखा। और इसी के साथ साथ मापतौल हेतु द्युति पाथा भी इसी ने चलाया। तो लिखो द्युति पाथा किसका है? द्युति पाथा, गढ़वाल को द्युति पाथा, ठीक है। ये किसका है? अजय पाल ने चलाया था, अजय पाल ने। और किस चीज के लिए चलाया था? माप तौल लिख दो ब्रैकेट में, माप तौल हेतु इसने क्या चलाया था? द्युति पाथा चलाया था। ये है आप लोगों का क्या एक प्रकार के मतलब गढ़ आज के फैक्ट हो गए, जिसमें कुछ फैक्ट चंद राजवंश के थे रिवीजन क्लास के, और कुछ आपके इसके थे पवार राजवंश के थे। तो इसी के साथ आप लोगों का क्या हो गया, ये जो आपका हमने कंप्लीट कर दिया है चंद के फैक्ट और, और किसके साथ साथ उसके पवार वंश के फैक्ट हमने कंप्लीट कर दिए। अब इसी प्रकार से रिवीजन के तहत दो क्लास में हम लोग पवार ये, पा, ये पवार वंश को कंप्लीट कर लेंगे। जल्द ही गोरखा एक या डेढ़ एक या दो वीडियो में हम लोग ब्रिटिश या गोरखा वगैरह कंप्लीट करके उत्तराखंड, मतलब टोटल आठ नौ नौ दस वीडियो मान के चलिए रिवीजन में आपकी उत्तराखण्ड हिस्ट्री क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। फिर मिलते हैं आपके साथ अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिए। Thank you.